हमारे साथ आज तक पर लाइव जुड़ रहे हैं। अश्विनी जी, बहुत स्वागत है आपका आज तक पर। अश्विनी जी, सबसे पहले तो आज आपने एक इमोशनल अपील अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए भी छात्रों को की है।
नमस्कार।
मैं चाहूँगी कि उसी से शुरुआत करें ताकि एक जाँच के जरिए एक बेहतर निष्कर्ष बच्चों के भविष्य को लेकर निकले। इसके लिए आप क्या कहेंगे? देश भर में जो छात्र आपको सुन रहे होंगे उसके बाद कई सवाल मैं आपके सामने रखूँगी। अश्विनी जी,
मेरा छात्रों से अनुरोध है कि railway ने जो ये परीक्षा की है इसमें एक करोड़ पच्चीस लाख एप्लीकेंट थे टोटल। परीक्षा एकदम ट्रांसपेरेंटली की गई, कहीं पर भी किसी भी जगह कोई कंप्लेंट नहीं आई। एक लंबा प्रोसेस होता है, इतनी बड़ी संख्या में अगर एग्ज़ाम करना है तो उसमें निश्चित तरीके से उसमें समय लगता है। और अब जब परीक्षा के रिजल्ट आए हैं तो एग्जैक्टली जिस तरह से नोटिफाई किया था उसके हिसाब से आए, लेकिन फिर भी छात्रों का एक जो कंसर्न है कि बीस गुने शॉर्टलिस्ट हुए हैं परीक्षा के फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज के लिए। इसमें छात्रों का ये पॉइंट है कि जो छात्र एक से ज़्यादा कैटेगरी में शॉर्टलिस्ट हुए उनको केवल एक गिना जाए, ये मुद्दा है। इस मुद्दे को हम हमने एक कमेटी बनाई है, उस सीनियर ऑफिसर्स हैं, बहुत एक्सपीरियंस्ड लोग हैं जिन्होंने कई कई रिक्रूटमेंट्स किए हैं बड़े, तो वो इस कमेटी को एग्जामिन करेंगे। मेरा छात्रों से निवेदन है कि railway आपकी अपनी संपत्ति है, इसको किसी भी तरीके से आप संभाल के रखें और किसी के भ्रम में ना आए। हम लोग एकदम ट्रांसपेरेंटली आपके साथ हैं और जिस दिन से मुद्दा हुआ उसी दिन से ट्रांसपेरेंटली आपके साथ बात कर रहे हैं, एंगेज किए हैं। तो इसको एकदम इस मुद्दे को आप अपने तरीके से कमेटी के सामने फॉर्मली रखिए, कहीं पर भी कानून को अपने हाथ में मत लीजिए।
जी जी ठीक है। अश्विनी जी, आज तक कई जगहों पर इन छात्रों से बातचीत भी कर रहा है। अब छात्रों की तरफ से तीन बड़े सवाल हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूं ताकि आप उसका जवाब देंगे तो जो छात्र हैं वो भी सुनेंगे, आश्वस्त होंगे। उनका कहना है कि सर 2019 में भर्तियां मिली निकली, 2021 में जाकर एग्जाम हुआ, 2022 में जाकर नतीजे का भी पहला राउंड आया, उसमें भी अनियमितताएं हुई हैं और जाँच कमेटी बताने पर बैठानी पड़ी है। छात्रों का कहना है कि जब आप कहेंगे कि सर कोरोना की वजह से हुआ, छात्रों का कहना है कि जब इस देश में लोग वोट करके सरकारें चुन सकते हैं तो तय वक्त पर तय समय सीमा में एग्जाम और उसके नतीजे क्यों नहीं आ सकते? तीन तीन चार चार साल छात्र क्यों लटक कर रहे? अश्विनी जी।
आ, बिल्कुल नहीं, इसमें कोई डिले की बात नहीं है, ना कोई कोरोना की बात है। कोरोना के बावजूद भी बहुत अच्छे से संयमित तरीके से ट्रांसपेरेंट तरीके से एग्ज़ाम हुआ है। आप देखिए, ये 2019 में वैकेंसी निकली, एप्लीकेशंस कितनी आई, पैंतीस हज़ार वैकेंसीज के अगेंस्ट एप्लीकेशंस आई एक करोड़ पच्चीस लाख। एक करोड़ पच्चीस लाख कोई छोटी संख्या नहीं होती। आप बड़े से बड़े एग्ज़ाम ले देख के लेके देखिए, स्टाफ सिलेक्शन कमेटी का देखिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का, यूपीएससी का, कोई भी एग्ज़ाम देखिए, जेई का एग्ज़ाम ज़्यादा से ज़्यादा होता है आठ दस लाख एप्लीकेशंस होती है। आठ दस लाख एप्लीकेशंस का एग्ज़ाम कराना और एक करोड़ से अधिक का एग्ज़ाम EXAM कराना बहुत बड़ा चैलेंज होता है। It's a major major activity और इस एक्टिविटी को ट्रांसपेरेंटली करना जिससे कहीं पे कोई किसी तरह की अनियमित अनियमितता ना हो, वो सब ध्यान में रखते हुए, इरेगुलरिटी न हो, वो सब ध्यान में रखते हुए एग्ज़ाम कराया गया है। आज भी कोई EXAM पे किसी का क्वेश्चन मार्क नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन मार्क ये है कि जितने शॉर्टलिस्ट किए हैं उससे ज़्यादा शॉर्टलिस्ट करने चाहिए।
हम्म, ठीक है, मैं उस पर भी आऊँगी सर। तीसरा सवाल मेरा वही है। अब दूसरा सवाल जो छात्रों की तरफ से मैं आपसे पूछ रही हूं वो ये है, उनका कहना है कि अभी तो पहला राउंड हुआ है सर, अभी दो राउंड और होने, अगर मैं सही हूं तो तीन राउंड जो कि EXAM होने, तो ये अभी अनियमितताएं, अब जांच होगी, तो बड़ी वो फील कर रहे हैं कि वो ऐसी जगह पर लटक गए हैं जिससे उनको भविष्य में लग रहा है कि ये क्यों हो रहा है हमारे साथ। तो ये जो डिले, अब अब सोचिए सर कि 19 से लेकर अगर 24 तक खींच गया तो बहुत मुश्किल होगी उनके लिए। तो वो कह रहे हैं कि क्या कोई टाइमलाइन है जो जो आपने इस रेलवे भर्ती के लिए रखी है? बतौर रेल मंत्री आप इस पर क्या कहेंगे अश्विनी जी?
कोई इसमें प्रश्न नहीं उठता, इतना खींचने की बात ही नहीं है कहीं। कमेटी के सामने एकदम एग्जैक्टली तीन वीक्स का टाइम दिया है, सबके सब लोग अपने पॉइंट्स, अपने कंसर्न्स पेश करें, फॉर्मली रखें। Rrb के जितने भी चेयरपर्सन्स हैं वो ऑलरेडी आज से एंगेजमेंट चालू कर दिए हैं। पहले भी एंगेज किए थे लेकिन आज से फॉर्मली एंगेजमेंट चालू कर दिए कि आप अपनी ग्रीवेंसेस को फॉर्मली हमारे सामने रखो। With in next two weeks उसका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो इसमें कोई आगे खींचने की कोई बात ही नहीं है, प्रश्न ही नहीं उठता इसमें।
ठीक है, तो तीन वीक्स का डेडलाइन सेट कर दिया गया है, ये जितने भी छात्र होंगे वो भी सुन लेंगे, समझ लेंगे। जो अगला सवाल वो 20 गुना वाले पर था, उसी का मेरा अगला सवाल है छात्रों की तरफ से। उनका ये कहना है सर कि 20 गुना जो नंबर ऑफ पोस्ट है उसके कंपैरिजन में, उसके सापेक्ष में 20 गुना कैंडिडेट्स की अभी उनको शॉर्टलिस्ट होनी थी, लेकिन वो कह रहे हैं 20 गुना कैंडिडेट्स की जगह 20 गुना रोल नंबर्स हो गए हैं, एक ही व्यक्ति का कई अलग अलग पोस्ट में चयन हो गया है। इस पर आप क्या आश्वासन देंगे छात्रों को कि इसको कैसे आप टैकल करेंगे?
देखिए, नियम के हिसाब से किसी भी व्यक्ति को एक से अधिक पोस्ट पे शॉर्टलिस्ट करने से कोई नहीं रोक सकता। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं किसी को बोलूं कि आप अगर ग्रेजुएट हैं तो टेन प्लस टू वाली कैटेगरी में अप्लाई ना करें? कानून है, कॉन्स्टिट्यूशन है, एक फ्रेमवर्क है, उसमें हम लोग काम कर रहे हैं। उसके हिसाब से डेफिनेटली बिल्कुल नियम के हिसाब से हर एक लेवल पे एग्जैक्टली ट्वेंटी टाइम्स लिए गए हैं। अब प्रश्न उठता है कि जो कैंडिडेट, देखिए संख्याएं बहुत बड़ी है, एक करोड़ पच्चीस लाख में से अगर सात लाख शॉर्ट लिस्ट हुए तो बाकी लोगों को लगता है कि काश हमको एक और मौका मिलता, काश हमको थोड़ा सा मौका मिलता। तो हमें इन सब चीज़ों को बैलेंस करके कोई समाधान निकालना पड़ेगा। हमें ये देखना पड़ेगा इसमें कि जो लोग शॉर्टलिस्ट हुए हैं उनका भी इंटरेस्ट कहीं पे हैम्पर ना हो, और जो बाकी लोग जो ग्रीवेंस है, ग्रीवेंस बहुत बड़े नंबर के कारण ग्रीवेंस एक आज एक जिस तरह से सामने है, तो इसको सॉल्व करने का कोई ना कोई लीगल और फेयर और प्रूडेंट तरीका ढूंढना पड़ेगा। इसी के लिए इतने सीनियर लोगों की कमेटी बनाई। हमें विश्वास है इसका समाधान निकलेगा और छात्रों के साथ संवाद चालू है, जारी है। इस संवाद से ही कोई समाधान निकलेगा ना।
हम्म। अश्विनी जी, अब कई जगहों पर छात्र बहुत उग्र हो गए हैं। जब ये रिजल्ट्स आए थे तब भी कई जगह सोशल मीडिया पर वो इसको उठा रहे थे, लेकिन फिर वो बिहार, उत्तर प्रदेश कई जगहों पर, कई जगहों पर लाठीचार्ज की नौबत आई, आँसू गैस के गोले छोड़ने पड़े, उत्तर प्रदेश में भी कई जगह पर जातियों की खबर आई। ये परिस्थिति ऐसी हो गई है, अब इस पर छात्रों की और एक तरह से नाराजगी बढ़ी है। अश्विनी जी।
देखिए, मैं एक बार फिर कहना चाहूँगा छात्रों से कि आप कानून को अपने हाथ में मत लें। जब जैसे ही दूसरे दिन से पॉइंट आया तो तुरंत हमने ट्रांसपेरेंटली सारे फैक्ट्स आपके सामने रखे। आज भी हम लोग क्लियरली आपके साथ संवेदनशीलता के साथ, आपके साथ एंगेज्ड हैं, आपके साथ बातचीत कर रहे हैं, संवाद कर रहे हैं। इस संवाद से समाधान निकलता है। कहीं भी कानून हाथ में लेने की जरूरत नहीं है। और railway किसकी संपत्ति है? आप ही की संपत्ति है। आप railway ज्वाइन करना चाहते हो, आप railway को चलाना चाहते हो, भविष्य, railway का भविष्य आपके हाथ में है। तो इस भविष्य को अच्छा बनाओगे या जलाओगे, ये तो अपने को खुद को तय करना है ना।
हम्म। ये आ, आपने कहा कि हमारा छात्रों के साथ संवाद भी चल रहा है, तो क्या किसी स्तर पर आप लोग एंगेज भी कर रहे हैं ऐसे लोगों से, छात्रों से?
बिल्कुल, आरआरबीज के पास मेरे ख्याल से कई छात्रों ने अपनी बात कही है। बात कहने के कारण हम लोगों ने क्लियरली इसका जो भी पॉइंट इसमें छुपा कुछ नहीं है। देखिए, एक क्लियर नीयत के साथ काम कर रहे हैं। इतनी बड़ी संख्या में अगर EXAM करवाना है तो इसके चैलेंजेस को भी सबको देखना ही पड़ेगा ना। इन चैलेंजेस को सबको स्वीकार करना पड़ेगा ना। ऐसा नहीं हो सकता कि जो EXAM 4-5 लाख कैंडिडेट्स का हो, सेम तरीके से वही EXAM 1 करोड़ कैंडिडेट्स का भी उसी तरीके से हो जाए। तो ये चैलेंजेस को देखते हुए मेरे ख्याल से पूरी मेहनत के साथ, अच्छी नीयत के साथ, एकदम ट्रांसपेरेंटली इसमें काम होगा। सब निश्चिंत रहें। धन्यवाद।
एक आखिरी सवाल सर आपसे, ये जो हमने देखा है कि अब कहीं आपको ऐसा डर तो नहीं लग रहा है कि इलेक्शंस में ये एक बड़ा इशू बन जाएगा उत्तर प्रदेश में, विपक्ष इसे उठा रहा है?
मैं विपक्ष से भी कहना चाहूँगा कि छात्रों को भ्रमित न करें। ये छात्रों का मामला है, संवेदन, संवेदनशीलता के साथ करना चाहिए। देश का मामला, इसमें कोई राजनीति की बात नहीं है। अगर स्टूडेंट्स को अगर कोई पॉइंट पे कंसर्न है, कोई ग्रीवेंस है, तो उसको सॉल्व करेंगे हम। इसमें राजनीति कहाँ से आई?
हम्म, ये भी कहा गया था बीते दिन हिंसा के बाद कि आइडेंटिफाई करके जो हिंसा कर रहे हैं उनको फिर से railway के EXAM में बैठने नहीं दिया जाएगा। क्या इस पर भी कोई आश्वासन आप छात्रों को देना चाहेंगे? इस पर मौजूदा रुख क्या है?
जो भी पॉइंट है सारे के सारे पॉइंट कमेटी के सामने रखे जाएं और उसका समाधान करेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत ये एक बेहतर निष्कर्ष बच्चों के भविष्य को लेकर निकले, इसके लिए आप क्या कहेंगे? देश भर में जो छात्र आपको सुन रहे होंगे उसके बाद कई सवाल मैं आपके सामने रखूंगी। अश्विनी जी,
मेरा छात्रों से अनुरोध है कि रेलवे ने जो ये परीक्षा की है इसमें एक करोड़ पच्चीस लाख एप्लीकेंट थे टोटल। परीक्षा एकदम ट्रांसपेरेंटली की गई, कहीं पर भी किसी भी जगह कोई कंप्लेंट नहीं आई। एक लंबा प्रोसेस होता है, इतनी बड़ी संख्या में अगर एग्ज़ाम करना है तो उसमें निश्चित तरीके से उसमें समय लगता है। और अब जब परीक्षा के रिजल्ट आए हैं तो एग्जैक्टली जिस तरह से नोटिफाई किया था उसके हिसाब से आए, लेकिन फिर भी छात्रों का एक जो कंसर्न है कि बीस गुने शॉर्टलिस्ट हुए हैं परीक्षा के फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज के लिए। इसमें छात्रों का ये पॉइंट है कि जो छात्र एक से ज़्यादा कैटेगरी में शॉर्टलिस्ट हुए उनको केवल एक गिना जाए, ये मुद्दा है। इस मुद्दे को हम आ, हमने एक कमेटी बनाई है, उस सीनियर ऑफिसर्स हैं, बहुत एक्सपीरियंस्ड लोग हैं जिन्होंने कई कई रिक्रूटमेंट्स किए हैं बड़े, तो वो इस कमेटी को एग्जामिन करेंगे। मेरा छात्रों से निवेदन है कि रेलवे आपकी अपनी संपत्ति है, इसको किसी भी तरीके से आप संभाल के रखें और किसी के भ्रम में ना आए। हम लोग एकदम ट्रांसपेरेंटली आपके साथ हैं और जिस दिन से मुद्दा हुआ उसी दिन से ट्रांसपेरेंटली आपके साथ बात कर रहे हैं, एंगेज किए हैं। तो इसको एकदम इस मुद्दे को आप अपने तरीके से कमेटी के सामने फॉर्मली रखिए, कहीं पर भी कानून को अपने हाथ में मत लीजिए।
जी जी ठीक है। अश्विनी जी, आज तक कई जगहों पर इन छात्रों से बातचीत भी कर रहा है। अब छात्रों की तरफ से तीन बड़े सवाल हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूं ताकि आप उसका जवाब देंगे तो जो छात्र हैं वो भी सुनेंगे, आश्वस्त होंगे। उनका कहना है कि सर 2019 में भर्तियां मिली निकली, 2021 में जाकर एग्जाम हुआ, 2022 में जाकर नतीजे का भी पहला राउंड आया, उसमें भी अनियमितताएं हुई हैं और जांच कमेटी बताने पर बैठानी पड़ी है। छात्रों का कहना है कि जब आप कहेंगे कि सर कोरोना की वजह से हुआ, छात्रों का कहना है कि जब इस देश में लोग वोट करके सरकारें चुन सकते हैं तो तय वक्त पर तय समय सीमा में एग्जाम और उसके नतीजे क्यों नहीं आ सकते? तीन तीन चार चार साल छात्र क्यों लटक कर रहे? अश्विनी जी।
आ, बिल्कुल नहीं, इसमें कोई डिले की बात नहीं है, ना कोई कोरोना की बात है। कोरोना के बावजूद भी बहुत अच्छे से संयमित तरीके से ट्रांसपेरेंट तरीके से एग्ज़ाम हुआ है। आप देखिए, ये 2019 में वैकेंसी निकली, एप्लीकेशन।
हम सड़क पे उतरेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि अगल बगल के लोग भी आ जाएंगे, क्योंकि सबको पता है खान सर ऐसे पागल की तरह नहीं चिल्लाते हैं। देखिए, अगर प्रशासन की बात में दम है तो प्रशासन हमको अरेस्ट कर ले, आंदोलन खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन जिस दिन प्रशासन अरेस्ट कर लेगी आंदोलन और उग्र हो जाए।
नमस्कार, न्यूज़ तक देख रहे हैं आप और हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए लोकप्रिय शिक्षक खान सर हैं। खान सर आज हमारे साथ इस वक्त इसलिए मौजूद हैं क्योंकि बिहार में कहें कि क्योंकि अब पटना से ये आंदोलन जो है RRB NTPC के तमाम अभ्यर्थी जो परिणाम से नाराज हैं वो अब पटना से बाहर भी प्रदर्शन कर रहे हैं। उन छात्रों की नाराजगी से एक लिंक जो है खान सर की तरफ जोड़ा जा रहा है। एक सवाल उठाया गया है प्रशासन की तरफ से कि खान सर माफिया की भूमिका में हैं और वही छात्रों को उग्र कर रहे हैं, वही छात्रों को रास्ता दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि आप अब सड़क पर जाइए। खान सर, इतना बड़ा आरोप लग रहा है आप पर, सबसे पहले तो आपकी टिप्पणी जानना चाहूंगी, ये प्रतिक्रिया क्या रहेगी प्रशासन ने जो ये बात कहा है?
देखिए, अगर प्रशासन की बात में दम है तो प्रशासन हमको अरेस्ट कर ले, आंदोलन खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन जिस दिन प्रशासन अरेस्ट कर लेगी आंदोलन और उग्र हो जाएगा। एक ये समस्या है। दूसरा ये है कि हम लोग पिछले तीन साल से चेता रहे थे कि ये गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, लेकिन Rrb इस कदर बेवकूफ़ी करेगी ये हिंदुस्तान के किसी को नहीं पता था। उनके आगे एक समस्या थी कि उन्होंने एक इंटरमीडिएट के लड़कों को और ग्रेजुएशन के लड़कों को एक कॉमन EXAM दिया, पेपर दिया सॉल्व करने के लिए। जेन्युइन है, ग्रेजुएशन वालों को फायदा होगा। ग्रेजुएशन वालों का कट ऑफ गया है लगभग 74 73 इस टाइप का, अलग अलग बोर्ड के हिसाब से गया है। और इंटर वालों का कट ऑफ गया सौ में छियानवे नंबर, वो ऐसे मर गया वहां पे, उसको डबल मारे आपने, उसको कट ऑफ हाई रखा, उधर गया। और दूसरा, जिस पेपर को इंटर के लेवल का किए हैं, ग्रेजुएशन वाला वैसे उसमें हावी हो जाएगा। और एक गलती क्या किया, जो ग्रेजुएशन वाला है उसको एक लड़के को तीन चार जगह उसको रिजल्ट दे दिया गया। तो ये होता है फाइनल सिलेक्शन के दौरान कि आपका आप, आपका रिजल्ट, जैसे पीटी का EXAM होता है वो आपको सिलेक्शन देने के लिए नहीं होता है, भीड़ कम करने के लिए होता है। वहाँ क्या मतलब बनता है कि आप स्टेशन मास्टर बनेंगे, कि आप ट्रैफिक अप्रेंटिस बनेंगे, या फिर आप कमर्शियल अप्रेंटिस, वहाँ क्या मतलब बनता है? वो तो भीड़ छांटने के लिए था। तो लगभग सत्तर लाख लड़के भरे थे, तो सात लाख का उसमें रिजल्ट होना था, बीस गुना भीड़ छांट लेते। अब उस भीड़ में आप अलग अलग EXAM लेते कि भैया देखो।
खान सर के इस इंस्टीट्यूट पर मैं पहुंचा तो यहाँ पर ताला लगा हुआ है और खान सर का फोन भी स्विच ऑफ आ रहा है। जब से एफआईआर दर्ज हुई है उसके बाद से वो किसी से बात नहीं कर रहे हैं। कहाँ है ये पता नहीं है। पुलिस ने जो एफआईआर में नाम दर्ज करके उन्हें नोटिस भी किया है, लेकिन आगे क्या हो रहा है ये जांच में पता चलेगा। हम पहुंचे हैं इसी हब में। ये जो पूरा इलाका है ये मुसल्लहपुर हाट, भिखना पहाड़ी, चारों ओर सिर्फ स्टूडेंट्स ही नजर आते हैं और स्टूडेंट्स जो है वो तैयारी करने आते हैं। बिहार के हर जिले से ही नहीं बल्कि देश के कई जगहों से भी आपको यहाँ पे स्टूडेंट मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ एसएससी की तैयारी, बैंकिंग की तैयारी, railway की तैयारी, यूपीएससी, बीपीएससी, पीसीएस के तमाम जो परीक्षाएं हैं उसके लिए ये लोग आते हैं। हम बात कर रहे हैं कि जो इतने इतना हंगामा हुआ, इस हंगामा के पीछे आप क्या देखते हैं? क्योंकि लोग कह रहे हैं कि खान सर इसके पीछे थे, उन्होंने लोगों को भड़काया।
हमें लगता है ये रेलवे वाले या प्रशासन का अथी था जिम्मेदारी। जब वो फिजिकल मतलब ऑनलाइन पोस्टर कर ले, शांत रूम में बैठ के कर रहे ट्विटर पे, तो कोई में तो कोई मतलब खोजने नहीं आया, तो मतलब एक भी जवाब नहीं आया कोई भी मंत्री या कोई भी मतलब लेवल से।
आठ मिलियन ट्वीट किया, किया गया, उसको कोई देखने वाला नहीं है। सब चीज आप कर रहे हैं कि हम ऑनलाइन कर रहे हैं, आजकल डिजिटल जमाना है, तो आप ऑनलाइन क्यों नहीं चेक कर रहे हैं? हैं? यहाँ विद्यार्थी क्या करेगा? कोई टीचर का इसमें रोल नहीं है। ये सब है, आप रेलवे का जो भी है, इन लोग का एक पॉलिटिक्स है कि ऐसा ऐसा करके टीचर को भड़काया जाएगा, टीचर को जेल किया जाएगा, फिर ये लोग इस चीज को बंद किया, मतलब ये र्यूमर उड़ना बंद हो जाएगा।
पर, पर आपका नाम क्या, आप कहाँ से आए हैं और कितने दिनों से यहाँ रह रहे हैं और क्या दिक्कत हो रही है?
हम मेरा नाम हुआ सिट्टू कुमार, हम सात साल से पटना में हैं। यहाँ दिक्कत कुछ नहीं है, वैकेंसी एक निकलती नहीं है, जो वैकेंसी निकलती भी है तो वो एक एक एग्जाम क्लियर करने में पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक का उसका चार साल पाँच साल लगा लगाया जाता है। तो दिक्कत ये भी है, और दिक्कत है कि हम लोग अभी जो लॉकडाउन आया है इससे गार्जियन का इनकम हम लोग का कुछ नहीं है। गार्जियन लोग खेती गृहस्थी करते हैं, हम लोग को पाँच हज़ार छः हज़ार भेजते हैं। और यहाँ का आप रेंट जाके सुनिएगा लॉज ओनर से, तो एक एक रूम का एक छोटा छोटा रूम जिसमें एक बेड लगता है, हम लोग को थोड़ा सा स्पेस मिलता है खाना खाने के लिए, उसका रेंट है आपको मिनिमम पच्चीस सौ दो हज़ार। उसी में हम लोग को सब पाँच हज़ार में सब चीज़ एफर्ट करना है। यहाँ आप सब्जी का रेट जाके पूछिए, यहाँ बगल में हाट है। फिर
यानी आप लोग ये कहना चाहते हैं कि महंगाई, बेरोजगारी दोनों की मार है और ऊपर से पुलिस की भी मार है और नौकरी जो है उसमें कहीं कोई जगह नहीं है।
सर हम लोग की आवाज कोई सुन भी तो नहीं पा रहा सर। सबसे पहले हम लोग आठ मिलियन ट्वीट किए सर, एक अस्सी लाख कम नहीं होता है सर। और सर ये भी है कि नेशनल मीडिया भी नहीं दिखाती है सर। इतना कुछ हुआ तब एबीपी न्यूज कोई भी न्यूज वाले हो सर, इसमें भले आप लोग को बुरा लगेगा, एबीपी न्यूज, एनडीटीवी, आज तक कोई भी हो, किसी मीडिया ने कवरेज नहीं किया सर। अगर आप लोग सपोर्ट में आते हैं ना सर, क्योंकि आप लोग को पूरा देश दुनिया देखता है सर, आप लोग आते तो ऑब्वियसली बात है सबको पास।
अब अब अपनी बात क्या बताना चाहते हैं?
जी, बोल रहे सर, आज ये जो हुआ तो इतना बड़ा आज ये जो ये जो हुआ तो इसके पीछे प्रोटेस्ट के पीछे सब बोला जा रहा है कि सर कहाँ, तो कोई भी हम इंडिविजुअल किसी भी टीचर का नाम नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन ज्यादातर बोला जा रहा है, लेकिन इसमें किसी भी टीचर का हाथ नहीं है। आज ये जो हुआ सर, ये दो साल पहले होने वाला था, लेकिन लॉकडाउन की वजह से, कोरोना था, इसके वजह से हम लोग प्रोटेस्ट, ऑनलाइन प्रोटेस्ट कर रहे थे कि हम लोग का बात सरकार
ये बताया जा रहा है कि खान सर जो है वो वीडियो के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से लड़कों को भड़का रहे थे और कह रहे थे कि संभल जाइए।
हम देते हैं, एक मिनट सर, हेलो, इनका जवाब हम देते हैं।
उनका तो वीडियो डिलीट कर दिया जा
जो भी है, हम लोग पहले आठ से दस मिलियन ट्वीट किए हैं, डिजिटल प्रोटेस्ट किए हैं, सरकार इस पे कोई सुनवाई नहीं की है, कोई रिस्पॉन्स नहीं दिए हैं।
सर देखिए, सच का साथ देना, सच बोलना गलत है तो सच बोलेंगे, क्या समझे। और वो कभी भी जो उनका कोई भी ऑफिशियल वीडियो उठा के देख लीजिए, वो लड़कों को प्रोवोक नहीं कर रहे हैं आंदोलन के लिए। यहाँ तक कि वो समझा रहे हैं कि ऐसा करना गलत होगा, और हर एक वीडियो में उन्होंने शांति और जो अहिंसक मतलब ढंग से आंदोलन करने का
हिंसा भड़की कैसे फिर? किसने भड़काया?
ये युवाओं के युवा ये कहीं ना कहीं युवाओं के युवाओं के अंदर का जो क्रोध है ना सर, वो निकल के बाहर आया है।
भड़काया यहाँ के प्रशासन यहाँ यहाँ के प्रशासन भड़काया है और आरआरबी भी भड़काया है।
इसमें किसी का हाथ नहीं है। और हम लोग जो कहीं ना कहीं जब हम लोग का बात हम लोग हम लोग विवश हो गए थे, हम लोग का कोई बात नहीं सुन रहा था।
आपको लगता है क्या कि हिंसा आप लोग मजबूरी में कर रहे थे।
एक वैकेंसी एक वैकेंसी आता है और उसको पांच साल में क्लियर किया जाता है, ऐसा क्यों?
यस सर मजबूरी में हम यहाँ पढ़ रहे हैं सर। पाँच साल से यहाँ पे
चुनाव जब होता है तो एक बार में चुनाव में प्रधानमंत्री हमारे मुख्यमंत्री चुन लिए जाते हैं और हम लोग को ग्रुप डी लेवल का दो दो एग्जाम दिया जाता है। ये कहाँ तक सही है?
एक महीना पहले बताया
ये कहाँ तक सही है? हम ये बोलना चाह रहे हैं, आप दो बार चुनाव करवाइए। ये जो चुनाव हो रहा है ना, अगर किसी नेता को बोलिए कि एक बार जो चुनाव हुआ इसमें आपका जीत तय नहीं हुआ, ये आपका प्री हुआ, आप एक बार फिर से मेंस दीजिए, हाँ फिर से मेंस दीजिए,
सिंपल सी बात है जब
चलेगा।
उसके बाद देखिए।
NTPC और ग्रुप डी आया था तो 2019 में आया था, तो NTPC CBT 1 तो हुआ, बट ग्रुप डी के 24 दिन पहले एग्जाम से जो सीबीटी 1 होने वाला था, 24 दिन पहले एक नोटिस आता है कि उस सीबीटी 2 होने वाला है। तो इस
कोई भी कोई भी नोटिफिकेशन निकलता है उस समय कोई भी मतलब क्या लेवल से कैसे एग्जाम होता है वो पहले नोटिफिकेशन में रहता है, मगर ये कोई मतलब उस समय नहीं था।
दो दिन पहले प्रोसीजर बदल दिया जाए एग्जाम का।
2019 में ये नियम कोई नहीं था, मतलब से हम दो बार एग्जाम लेंगे लेवल बाय पहले फर्स्ट एग्जाम।
एक तो देरी से एग्जाम और ऊपर से उसमें शर्तें नई नई।
जी
बता रहे सर, बता रहे हैं।
सर, RRB मुजफ्फरपुर का चेयरमैन का एक स्टेटमेंट आया, खान सर ने भी बताया था कि उन्होंने अपने बताया मीडिया में बात करते हुए कि हम उसमें अमेंडमेंट संशोधन नहीं कर सकते, जो नोटिफिकेशन एक बार निकल जाता है वो उसमें हम संशोधन नहीं कर सकते हैं।
कल ही
2019 में निकला था कि 20 टाइम्स कैंडिडेट को लेना है, तो फिर ये
आपको लगता है कि आप लोग एक स्वर में बताइए।
जी जी बोलिए।
ये, ये मिनट, जब वो बोले कि संशोधन नहीं कर सकते हैं, 2019 का नोटिफिकेशन निकला था, 19 में ही ग्रुप डी आया था, लेकिन उसमें उन्होंने दो दिन पहले नोट चेंज कर दिया, तो ये कैसे किया?
फिर कैसे
एक तरफ आप बोल रहे कि नहीं
मेरा यही सवाल है, आप सभी से सवाल है कि आप ये बताइए कि ये जो घटना हुई है, जो उपद्रव हुआ है पूरे बिहार में, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? क्या RRB या फिर खान सर?
RRB
सर, ये आपको नहीं समझ में आ रहा है कौन जिम्मेदार है?
RRB ने RRB ने हम लोगों को विवश कर दिया ये करने के लिए।
RRB हम लोगों को भड़काया है,
हम लोग दो साल से ऑनलाइन प्रोटेस्ट कर रहे थे।
RRB और प्रशासन
क्या खान सर ने आप लोगों को प्रवोक किया?
खान सर या कोई सर
कोई टीचर नहीं,
कोई
ये कभी
हम लोग बुड़बक थोड़ी है, हम लोग बुड़बक
टीचर नहीं, इंडिया कोई टीचर, इंडिया का कोई
सर,
नहीं
टीचर हम लोग
हम लोग आज जो लड़ रहे हैं, हम लोग का ये
है सर।
हम लोग खुद होशियार सर, पच्चीस।
हक है, हम लोग अपना हक के लिए कर रहे हैं। कोई टीचर ये नहीं बोला है कि आप लोग जाकर के।
हम सड़क पे उतरेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि अगल बगल के लोग भी आ जाएंगे, क्योंकि सबको पता है खान सर ऐसे पागल की तरह नहीं चिल्लाते हैं। देखिए, अगर प्रशासन की बात में दम है तो प्रशासन हमको अरेस्ट कर ले, आंदोलन खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन जिस दिन प्रशासन अरेस्ट कर लेगी आंदोलन और उग्र हो जाए।
नमस्कार, न्यूज तक देख रहे हैं आप और हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए लोकप्रिय शिक्षक खान सर हैं। खान सर आज हमारे साथ इस वक्त इसलिए मौजूद हैं क्योंकि बिहार में कहें कि क्योंकि अब पटना से ये आंदोलन जो है RRB NTPC के तमाम अभ्यर्थी जो परिणाम से नाराज हैं वो अब पटना से बाहर भी प्रदर्शन कर रहे हैं। उन छात्रों की नाराजगी से एक लिंक जो है खान सर की तरफ जोड़ा जा रहा है। एक सवाल उठाया गया है प्रशासन की तरफ से कि खान सर माफिया की भूमिका में हैं और वही छात्रों को उग्र कर रहे हैं, वही छात्रों को रास्ता दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि आप अब सड़क पर जाइए। खान सर, इतना बड़ा आरोप लग रहा है आप पर, सबसे पहले तो आपकी टिप्पणी जानना चाहूंगी, ये प्रतिक्रिया क्या रहेगी प्रशासन ने जो ये बात कहा है?
देखिए, अगर प्रशासन की बात में दम है तो प्रशासन हमको अरेस्ट कर ले, आंदोलन खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन जिस दिन प्रशासन अरेस्ट कर लेगी आंदोलन और उग्र हो जाएगा। एक ये समस्या है। दूसरा ये है कि हम लोग पिछले तीन साल से चेता रहे थे कि ये गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, लेकिन RRB इस कदर बेवकूफ़ी करेगी ये हिंदुस्तान के किसी को नहीं पता था। उनके आगे एक समस्या थी कि उन्होंने एक इंटरमीडिएट के लड़कों को और ग्रेजुएशन के लड़कों को एक कॉमन EXAM दिया, पेपर दिया सॉल्व करने के लिए। जेन्युइन है, ग्रेजुएशन वालों को फायदा होगा। ग्रेजुएशन वालों का कट ऑफ गया है लगभग 74 73 इस टाइप का, अलग अलग बोर्ड के हिसाब से गया है। और इंटर वालों का कट ऑफ गया सौ में छियानवे नंबर, वो ऐसे मर गया वहां पे, उसको डबल मारे आपने, उसको कट ऑफ हाई रखा, उधर गया। और दूसरा जिस पेपर को इंटर के लेवल का किए हैं, ग्रेजुएशन वाला वैसे उसमें हावी हो जाएगा। और एक गलती क्या किया, जो ग्रेजुएशन वाला है उसको एक लड़के को तीन चार जगह उसको रिजल्ट दे दिया गया। तो ये होता है फाइनल सिलेक्शन के दौरान कि आपका आप, आपका रिजल्ट, जैसे पीटी का EXAM होता है वो आपको सिलेक्शन देने के लिए नहीं होता है, भीड़ कम करने के लिए होता है। वहाँ क्या मतलब बनता है कि आप स्टेशन मास्टर बनेंगे, कि आप ट्रैफिक अप्रेंटिस बनेंगे, या फिर आप कमर्शियल अप्रेंटिस, वहाँ क्या मतलब बनता है? वो तो भीड़ छाटने के लिए था। तो लगभग सत्तर लाख लड़के भरे थे, तो सात लाख का उसमें रिजल्ट होना था, बीस गुना भीड़ छाट लेते। अब उस भीड़ में आप अलग अलग EXAM लेते कि भैया देखो ग्रेजुएशन वाला है वो हर एक फॉर्म को भर सकता है, अगर आप चाहते हैं सबका EXAM देना तो आप सबका EXAM दे दीजिए। इंटर वाला स्टेशन मास्टर नहीं भर सकता क्योंकि वो ग्रेजुएशन लेवल पे, आप इस इसको दीजिए, पास हो गया, आगे आप उसका स्किल टेस्ट ले लीजिए, साइको लीजिए, टाइपिंग लीजिए, जो लेना है उसका फाइनल रिजल्ट दीजिए।